यहाँ के कर्मठ हमारे पुराने साथी उप मुख्यमंत्री श्री केशव प्रसाद मौर्य जी।
नमस्कार, मैं हूं पंकज झा। आप मेरे साथ देख रहे हैं ऑफ द रिकॉर्ड। आज जो कुछ हुआ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मंच से, उसके बाद से ये सवाल उठ रहा है, लोग आपस में चर्चा कर रहे हैं। बीजेपी के कैंप में लखनऊ से दिल्ली तक इस बात की बड़ी चर्चा है कि आखिर क्या हो गया, क्या रूठे रूठे से केशव प्रसाद मौर्य मान गए? आज जो मोदी ने उन्हें मान सम्मान दिया, मंच से लेकर गाड़ी तक, अपने भाषण में, अपने हाव भाव में उनके कंधे पर थपकाना, उनको कर्मठ और पुराने साथी बताना, चार मिनट तक सिर्फ उनसे ही बतियाना, मंच पर किसी और नेता से कोई खास बात नहीं करना, तो क्या ये मतलब निकाला जाए कि केशव प्रसाद मौर्य अब मान गए होंगे? जी हाँ, ये सवाल इसीलिए उठ रहा है कि पिछले कुछ महीनों में कई बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का यूपी जाना हुआ, वो भी उस इलाके में पूर्वांचल के और साथ ही उस इलाके में जहां केशव प्रसाद मौर्य का दबदबा है, जिस इलाके के वो माने जाते हैं, लेकिन किसी कार्यक्रम में केशव प्रसाद मौर्य मोदी के साथ नजर नहीं आए। मोदी के साथ योगी यानी योगी आदित्यनाथ यूपी के मुख्यमंत्री नजर आए, कई और भी बड़े चेहरे बीजेपी के नजर आए, लेकिन कहीं नहीं दिखे तो सिर्फ और सिर्फ डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य। वो न तो पूर्वांचल एक्सप्रेसवे के उद्घाटन पर नजर आए, न ही वो कुशीनगर एयरपोर्ट के उद्घाटन पर नजर आए, न ही वो सिद्धार्थनगर में नजर आए। तो ऐसा लग रहा था कि कहीं कुछ बात खटक रही है, बीजेपी में क्या सब कुछ ठीक ठाक नहीं है, सीएम और डिप्टी सीएम के बीच में बात बन नहीं रही है। बहुत सारे सवाल थे, लेकिन आज सारे सवालों के जवाब मोदी ने सिर्फ 10 मिनट में दे दिया। 10 मिनट में उन्होंने पूरी तस्वीर साफ कर दी और बता दिया कि डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य भी उनके लिए जरूरी हैं और उनके कंधे पर हाथ रखकर लगता है उन्होंने आज रूठे रूठे से केशव को मना ही लिया है। जी हां, जब से ये तस्वीर आई योगी आदित्यनाथ के कंधे पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का हाथ उनको समझाते हुए, जिसके बारे में आज तो देश के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने भी चर्चा कर दी कि वो कह रहे थे योगी जी से कि योगी जी तुम धुआंधार बैटिंग करो, आप बैटिंग करिए और आपकी विजय, आपकी जय तो सुनिश्चित है, यानी आपकी जीत तय है। लेकिन केशव कहां थे? यूपी में चुनाव है, पिछली बार तो याद करिए 2017 के चुनाव में यूपी बीजेपी के वो प्रदेश अध्यक्ष थे। वो पहला नारा कि 300 के पार किसी ने कहा था तो केशव प्रसाद मौर्य ने कहा था। मैं उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में था लखनऊ में जब उन्होंने ये बात कही थी और मुझे बड़ी जोर की हंसी आई थी। बताओ बीजेपी को 300 सीटें आ सकती हैं, जो बीजेपी यूपी में 14 सालों से सत्ता से बाहर थी, लेकिन ऐसा हुआ भी। लेकिन अब धीरे धीरे ऐसा लग रहा था कि केशव प्रसाद कहीं किनारे तो नहीं हो गए। जिस तरीके से अमित शाह ने यह बात कही कि 2022 में योगी की जीत ही 2024 में मोदी की जीत है, यानी मोदी के 2024 के जीत के लिए योगी का जीतना बहुत जरूरी है और योगी ही उनकी बुनियाद होंगे जीत की।
इतनी बड़ी बात कह दी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी जब यूपी आए तो हर तरफ योगी के काम की तारीफ की और उसके बाद एक वीडियो वायरल हुआ पूर्वांचल एक्सप्रेसवे का, जिसको विपक्ष ने बहुत बड़ा मुद्दा बना दिया कि मोदी ने योगी को उनके ही हाल पर छोड़ दिया, जिसमें मोदी अपनी गाड़ी में बैठकर जा रहे हो, पीछे पीछे पैदल पैदल योगी आ रहे हैं। उसके बाद मोदी और योगी की दो तस्वीरों ने हंगामा बरपा दिया कि उसके बाद तो सवाल ये तक पूछे जाने लगा कि क्या मोदी के बाद योगी ही नंबर टू हैं, और आज कहानी कुछ और ही बन गई। अब सिलसिलेवार तरीके से बताते हैं उस तस्वीर के मायने, और बात निकली है तो बहुत दूर तलक जाएगी, बात निकली है तो बहुत दूर तलक जाएगी, क्योंकि इस बार जो कार्यक्रम हुआ वो जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट के शिलान्यास का था। उसमें पश्चिमी यूपी के बड़े-बड़े नेता बीजेपी के नजर आ रहे थे, लेकिन उस इलाके का तो कोई नेता नहीं था। आज कौन सा काम, आज तो किसी सड़क का भी नहीं था। पूर्वांचल एक्सप्रेसवे में भले ही बहुत ज्यादा उनका कनेक्ट नहीं था केशव का, लेकिन वहां नहीं थे। लेकिन आज केशव प्रसाद मौर्य को खास तौर से मंच पर बुलाया गया था। ज्योतिरादित्य सिंधिया मोदी सरकार के कैबिनेट मंत्री हैं, लेकिन बाईं तरफ मंच पर बैठे कौन? केशव प्रसाद मौर्य। और दाहिनी तरफ मोदी के बैठे कौन? योगी आदित्यनाथ। लगातार चार मिनट तक बातें करते रहे। अब क्या बात हुई ये तो मैं नहीं जानता, लेकिन जिस तरीके से मोदी और केशव बात कर रहे थे बहुत अपनापन सा लग रहा था। और मोदी ने ये सब कुछ मैसेज देने के लिए किया होगा, क्योंकि मोदी के बारे में कहा जाता है उनका बोलना, उनका चलना, उनका हाथ उठाना, उनके हाव भाव, उनकी बॉडी लैंग्वेज, उनकी एक एक चीज के राजनीतिक मायने होते हैं। तो आज जो ये चार मिनट तक वो बतियाते रहे ना, खुसुर पुसुर करते रहे केशव से मुस्कुराते हुए, उसके बहुत बड़े राजनीतिक मायने हैं। और मंच से भी उन्होंने केशव प्रसाद मौर्य का जो परिचय दिया मुस्कुराते हुए, तो कहा कि हमारे पुराने और कर्मठ साथी हैं। बात यहीं खत्म नहीं होती है। जब मंच पर सब लोग खड़े थे और मोदी आए तो उन्होंने सबसे हाथ मिलाया और नमस्कार किया, लेकिन कंधे पर थपकी देते हुए वो केशव प्रसाद मौर्य से मिले। और ये वीडियो भी सोशल मीडिया में काफी वायरल हो रहा है। यही नहीं, जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हेलीकॉप्टर से नीचे उतरे तो उनकी अगवानी की गई और उसके बाद जो तस्वीरें आई हैं उस तस्वीरों में भी ना दोनों तरफ, यानी आप समझिए कि बीच में मोदी हैं तो दोनों तरफ तराजू के दोनों पलड़ों पर एक तरफ योगी और एक तरफ मोदी, उतनी ही आत्मीयता से बतियाते हुए नरेंद्र मोदी। एक तरीके से कह सकते हैं ना कि फोटो सेशन करवाया था नरेंद्र मोदी ने। यह भी कहा जाता है कि मंच से पीछे जो मुझे जानकारी मिली है पक्के तौर पर, उन्होंने केशव प्रसाद मौर्य से दो तीन मिनट अकेले में भी बात की है। तो ये क्या समझा जाए मैसेज देने के लिए कि एकजुटता, हम सब एक हैं चुनाव में उतरने से पहले, ये मैसेज देने की कोशिश और ये बताने की कोशिश और समझाने की कोशिश की जा रही है मोदी की तरफ से। और केशव और योगी के बीच में कुछ न कुछ गड़बड़ है या कहीं कुछ मिसिंग है। ये बात आज की नहीं है, ये बात तो 2017 की है, जब 2017 में बीजेपी को प्रचंड बहुमत मिला और मुख्यमंत्री कौन, तो मुख्यमंत्री के रेस में तब yogi adityanath भी थे और केशव प्रसाद मौर्य थे। योगी मुख्यमंत्री बन गए, केशव प्रसाद मौर्य डिप्टी सीएम रह गए और तब से कुछ कुछ चलता रहा, खिचड़ी पकती रही है। उसके बाद भी देखिए कि लखनऊ में दोनों का सरकारी बंगला जो बिल्कुल पड़ोस में है, 100 मीटर की दूरी होगी दोनों के घर के बीच में, लेकिन योगी साढ़े चार साल तक कभी उनके घर नहीं गए। जब उनके बेटे की शादी हो गई केशव प्रसाद मौर्य के, तब उसको वर वर वधू को आशीर्वाद देने के बहाने तब वो गए थे केशव के घर योगी। तब उनके साथ संघ के नंबर टू दत्तात्रेय होसबोले और भी बड़े नेता भी उस वक्त गए थे। तो ये मतलब एक एकजुटता दिखाने की कोशिश की गई थी। यही नहीं कि यूपी में बीजेपी की तरफ से मुख्यमंत्री का चेहरा कौन होगा, जब हो गया कि योगी ही होंगे, तब भी केशव प्रसाद मौर्य का वो बयान बहुत वायरल हुआ था कि हम हम तो आ, कमल निशान के नेतृत्व में चुनाव लड़ेंगे। जब पत्रकारों ने उनसे सवाल पूछा था कि आखिर बीजेपी किसके नेतृत्व में चुनाव लड़ेगी, लेकिन आज ऐसा लगता है मोदी ने रूठे हुए केशव के साथ बतियाकर, फोटो खिंचवाकर, उनको मान सम्मान देकर उन्हें शायद मना लिया है और इसकी चर्चा लखनऊ से लेकर दिल्ली तक खूब हो रही है। तो मैंने कहा कि इसी बहाने आपको भी पूरी बात बता दी जाए, राजनीति की कोई बात खाली ना जाए, हर तस्वीर के मायने होते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। आपको ये वीडियो कैसा लगा, आपको क्या लगता है मैंने जो कहा वो बात सही है, केशव और योगी में सब कुछ ठीक हो गया, इनकी एकजुटता से बीजेपी को फायदा होगा, मोदी का ये दांव कितना चलेगा, इसका क्या असर होगा, आप अपनी राय ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए नमस्कार।